नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Jyotish Zara Hatke देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. Facebook page पर आप हमारे लाइव भी जुड़ सकते हैं। हम हर रोज रात दस बज के तीस मिनट पर अपने Facebook page AstroFriend Santosh Santoshi, इसी नाम से फेसबुक पेज भी हमारा है। आप फेसबुक पेज पर हमसे लाइव जुड़ा, जुड़ सकते हैं अपने प्रश्नों के साथ हर रोज रात दस बजकर तीस मिनट पर। आज का विषय दोस्ती को लेकर के है, आज का विषय मित्रता को लेकर के है, आज का विषय समर्पण को लेकर के, आज का विषय एक ऐसे रिश्ते को लेकर के है जिसमें, अ, आपका बायोलॉजिकल कनेक्शन कुछ नहीं होता है, आपका शारीरिक कनेक्शन कुछ नहीं होता, आपके माता-पिता से कोई संबंध नहीं होता, लेकिन कुछ ऐसी शक्तियों का संबंध होता है जो आपके साथ उस एक रिश्ते को ऐसे जोड़ देता है जो कि ताउम्र चलने लग जाता है। बहुत सारे दोस्ती के किस्से, बहुत सारे दोस्ती की स्थितियां आप लोगों ने देखा होगा और हमने भी पाया है कितने लोग दोस्ती में, मतलब सिर्फ अपोजिट सेक्स के साथ नहीं, लड़का लड़की, लड़की लड़का के बीच में नहीं, लड़की लड़की लड़का लड़का के बीच की दोस्ती के लिए भी लोग हमारे पास आकर के मतलब इतना रोए हैं कि जिसकी कोई सीमा नहीं। जब वो दूर हो जाता है तमाम तरह की गलतफहमियों के कारण या तमाम तरह के किसी के हस्तक्षेप के कारण हो जाती हैं चीज़ें। इन सारी स्थितियों को संवारने के लिए आज लाल धागे का एक अनोखा प्रयोग हम लेकर के आए हैं। लाल धागे का वजह क्या है? लाल धागे की सबसे बड़ी, अ, सबसे बड़ी वजह है, जो सबसे बड़ा कारण है, उसके पीछे मंगल है और बुध है। वस्त्र के साथ बुध का कनेक्शन होता है। तृतीय भाव मित्रता का होता है, थर्ड हाउस। थर्ड हाउस से दोस्त का विचार किया जाता है। थर्ड हाउस में बुध की राशि मिथुन राशि पड़ती है। बुध इसका नैसर्गिक कारक हो गया। धागे का प्रयोग इसीलिए हमने किया है। मंगल से हम क्या करेंगे? मंगल अर्थात आप, मंगल अर्थात मेष, मंगल अर्थात काल पुरुष की कुंडली का लग्न। तो लाल रंग और धागे का एक सम्यक संबंध लेकर के हम उपस्थित हुए हैं। मित्रों, मैंने हमेशा कहा है कि मेरे किसी भी बात पर तार्किकता को आप परख सकते हैं, कभी भी, बोलूं या ना बोलूं, एक क्षण लगेगा सिद्ध करने में, क्षण, क्योंकि हम हैं ही जरा हटके इस चैनल और इस कार्यक्रम की तरह। तो आपकी दोस्ती सदा सलामत रहे। हम आप सबकी दोस्ती को प्रणाम करते हैं। प्रयोग बताते हैं क्या उपाय करना है अगर आपका दोस्त रूठ गया, आपकी दोस्ती टूट गई। अगर आपके जीवन में कोई दोस्त ही नहीं है तो भी यह प्रयोग काम करेगा। ये फ्रेंडशिप बैंड टाइप में समझिएगा।
ठीक है, चलिए बात करते हैं आज के खास विषय पर आते हैं। तो थर्ड हाउस और लग्न को सम्यक रूप से अगर हम कनेक्ट कर लें तो शायद सब कुछ संभव हो जाएगा। एक लाल धागा ले लीजिएगा, साइज ले लीजिए एक हाथ, एक बित्ता, एक बिलांग टाइप का, मतलब जो तीन आवृत्ति आपकी कलाई में आ जाए इतना साइज ले लीजिए कि तीन बार आपकी कलाई में आ जाए। लाल धागा, इस लाल धागे को आप गुलाब जल में गीला कर लीजिए। एक कटोरी में एक चम्मच गुलाब जल डालिए और जो आपने इतना लंबा धागा लिया है लाल, लाल धागे में कलावा भी ले सकते हैं, ये जो मोली होता है रक्षा सूत्र, इसे भी ले सकते हैं या कंप्लीट लाल भी ले सकते हैं। अब इसमें लाल पीला दोनों होता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक ही है, क्योंकि बृहस्पति की राशि तृतीय भाव से ठीक सातवें में पड़ती है। तो हर कुंड, हर देखिए कुंडली का प्रत्येक भाव सातवें से तात्कालिक रूप से जुड़ता है, ये ध्यान दीजिएगा। तृतीय भाव नवम से तात्कालिक रूप से जुड़ जाता है, ठीक समसप्तक होने की वजह से उसको पूर्ण करता है, उसको पूर्ण करता है। तो धागे को गुलाब जल में डुबो दीजिए और उसे अपने दाहिने हथेली से ऐसे ढकिए, जैसे कटोरी में आपने डाला, कटोरी को ऐसे ढक, छोटी कटोरी लीजिएगा जिससे पूरी तरह से कवर हो जाए। ढक करके और मंत्र बोलिएगा, ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः। लोग बुध को बुद्ध कह देते हैं, ब्लंडर है भाई, blunder, B L U N D E R, blunder है। बुध है, बुद्ध नहीं है। बड़े बड़े बड़के ज्योतिषी भी कह देते हैं बुद्ध, बुध खाली धा है, बुद्ध का तो अर्थ ही निकल जाएगा कुछ और। ओम बुम बुधाय नमः, सिंपल। ऐसे भी लोग मंत्रों में उंगली कर देते हैं जिनका ससुरा मंत्र से कोई लेने देना नहीं था। मंत्र ब्राह्मणों के अधीन रहे हैं। हालांकि इस बात को मैं दबी जुबान से कहता हूं, मैं वर्ण व्यवस्था में भरोसा तो रखता हूं, लेकिन एक सीमा तक, मेरी अपनी एक अलग फिलॉसफी और दर्शन होता है। खैर, कितनी बार जपना है एक प्रश्न उठता है, आपकी श्रद्धा है, मैं संख्या बंधन नहीं है। दो चार मिनट जप लीजिएगा, गुलाब जल से धागा निकालिएगा, पूजा स्थान पर रखकर एक दिया जला दीजिएगा और जब धागा सूख जाए, गुलाब जल से गीला था, अब उसको सुखाना है तो दिया के पास गर्मी रहेगी, तो जब सूख जाए चार छः घंटे में, उसके उपरांत किसी स्त्री से इसको अपने दाहिने हाथ की कलाई में बंधवा लीजिएगा, घर की स्त्री से, बहन से, चाची से, मामी से, मौसी से। इन केस स्त्री नहीं है तो खुद भी बांध सकते हैं। दो परहेज होगा, नो नॉनवेज एंड नो पत्थर इन फिंगर्स। अंगुलियों में पत्थर ना पहनिएगा और नॉनवेज हमेशा के लिए छोड़ दीजिएगा, अंडा भी। बस हमारी तरफ से सारी चीज़ें बस इतनी ही। शुभकामनाएं, प्यार, दुलार, लाड़ आप सब के लिए, उज्जवल भविष्य के लिए। थैंक यू सो मच आपकी मोहब्बत के लिए, थैंक यू. चलते हैं, लेकिन हाँ, अभी 8 फरवरी तक गाज़ियाबाद में और 9-10 को जयपुर, 11-12 इंदौर मुलाकात कर सकते हैं। उसके बाद बॉम्बे, पुणे, अहमदाबाद, सूरत, राग, नागपुर, रायपुर आ रहे हैं। नमस्कार।